Hello everyone and welcome back to opening aksha और मैं शर्माज आपको अपड़ाने वाला हूँ class 12 की python So last class में मैंने data structures के बारे में पड़ा था और stacks के बारे में थोड़ा सा detail ने पड़ा था इस वीडियो में में stack को implement करना है Implementation में मैंने बताया था आपको कि कितने functions बनाने होते हैं अब यह हमारा stack है इसके बार हम सारी चीज़े करेंगे पहला function बनाते हैं चेक करने के लिए कि हमारा stack empty है कि नहीं So हम define करते हैं is empty नाम का एक function इसके नदर आपने stack को ऐसे parameter देंगे अब मैं को check करने कि stk जो हमारा stack है मतलब यह s है लेकि निए stk होंकि यह parameter है ताकि confusion लाओ इनको अलग लग नाम दिए गए है तो अगर मैं को check करने कि stk खाली है कि नहीं तो मैं कैसे कर सकता हूँ stk मुझे पता है कि list है तो इसको मैं ऐसे कर लेता हूँ if stk is equal to equal to एक खाली list उसके समें मैं क्या return कर देना है true यानि कि हमारा जो stack है वो खाली है is empty true और अगर ऐसा ना हो यानि कि stack जो हो एक खाली list नहीं है उसके समें false return कर देंगे तो यह तो हो गए हमारा काफी easy is empty का function एक function हम बना लेते है अपना push का सो अगर मेंको push कराना है तो push के लिए मैंको पहले stack बतना पड़ेगा और मेंको यही बताना पड़ेगा कि मिरें क्या push करना है तो उसके लिए एक item मना लेते हैं सो मेंको stack इंदर item बतना है सो अब मुझे पता है जिसके हमारी list है stack के अंदर top पे हमारा item आएगा वैसी list में एक तरह से end में item आएगा so stack में top की जगा मैंने क्याकर list में append कर दिया but यहाँ पर मैंने चीज़ बता थी कि हम एक top भी maintain करके चलना होता है so यहाँ पर हमें push के दुरान उस top top को छेड़ने के जरुत पड़ेगी so यहाँ पर मैं top भी define कर देता हूँ so starting में हमारा top नन है but जब मैंने उसके अंदर एक element डाल दिया अब top की value क्या होगी अब top की value हम decide करेंगे कि उसके अंदर कितने element है अगर 5 element है तो top की value 4 हो जाएगी जैसे हमारा index होता है वैसी हमारा top चलता है तो अगर 1 element तो 0 तो top हमारा 0 पर है फिर top 1 पर top 2 पर तो जैसे index हमारा length से 1-1 तक चलता है similarly यहाँ पर top भी हमारा length से 1-1 तक चलता है तो माल लेते हैं अगर stack के अंदर 5 element है तो हमारा top कहां पर होगा 5 element पर जो हमारा सबसे top पर है append function के help से और last में जाके top की value में को change करने है होगि top अब एक ऊपर आ जाना चाहिए तो मैं क्या करूँगा जितनी भी stack की length है उसमें से 1- तो जैसे अगर 10 length है तो 9 पर आ जाएगा same index को लाई है एक function बना लेते हैं अपना pop का pop के अंदर बस में को stack लेना है और फिर क्या करना है top को निकाल देना है top पर जो element है तो pop कराने से पहले मैं यह check करना हूँ कि कहीं हमारा stack अल्रेडी खाली तो नहीं है तो जो under flow वाली condition मैंने बताई थी तो उसके लिए मैं क्या करूँगा अब pop करना मतलब क्या होता था कि उपर वाले element को निकाल के भाहर लाना है तो मैं को just remove नहीं करना अगर मैं list के अंदर जो remove function होता था उसको use करूँगा सो remove से क्या होगा वो element हट जाएगा बट वो मेरे को मिलेगा नहीं similarly अगर मैं delete करूँगा delete से भी यो delete होगा अब जैसे delete के अंदर में एको index देना पड़ता है कि मैं वो कौन से index पे element उडाने remove के अंदर में को element देना पड़ता है कि मैं वो कौन से element उडाने बट इन दोनों से हटके एक pop नाम को ऑल्रेडि बना होता है list के अंदर same pop जो हमें यहां करना है वो हैं करता है जो index पे से हमें element रटाने वो हटा भी देता है और हमें return भी करके देदेगा तो अगर pop के starting में मैं उसको किसी variable के अंदर डालूँगा तो वो वे रिटर्न भी करके देदेगा साथ में तो इसी pop को यूज़ करके मैं अपने stack में से pop करा लेता हूँ क्योंकि stack adds the end हमारी है तो एक list ही तो मैं यहाँ पर i is goes to stk.pop कर दूँगा तो क्या होगा जो भी हमारा last element list का वो pop आकर i के अंदर आ जाएगा अब मैं हो क्या करना है अब मैं को top को change करना है अब मुझे top को change करना है so top को मैं क्या करूँ एक से घटा देता हूँ so top is goes to so अब पर मैंने top की value एक से घटा दिये बट यह ठीक है लेकिन एक case में fail हो जाएगी इस case में हमारे stack के अंदर जस्ट एक ही element है अब मैं पर stack में a की element है यह नहीं top हमारा 0 पर है उस case में top को minus 1 पर कर देगा तो वो गलत है तो मैं उस case में क्या करता हूँ तो मैं if की condition मनाँगा और उसके अंदर डालूँगा कि अगर हमारा stack up खाली हो चुग है यह भी कह सकते हैं कि length of stack up 0 हो चुग है उस case में मैं क्या करना है top को minus 1 कर देगा नहीं वैसे तो मैं इस case में top को वापिस none करा दूँगा और अगर ऐसा नहीं होता यानि कि एक से जाधा element है और pop कराने के बावजूद उसके अंदर कुछ elements बचे है तो टॉप की value जित्ती ती उससे एक घटा दूँगा यूँकि जो top वाल element था वो हमने भाहर निकाला और उसके बाद उसको एक नीचे कर दिया value को जितना था उससे और end में जाके मेरे को i को return करा देना है तूँकि i हमने top element निकाला था इसको हम return करा था इस वाले pop में और इस वाले pop में confuse निए होने है तो यह वाला pop हमरा list वाला pop है और यह वाला हमने खुद का pop बनाए तो ताकि confusion नहीं हम इसको नाम देदेते हैं अपना s pop यानि stack में से हम पॉप करा रहे है तो यह pop है जो list के अंदर होता है जो हमें list में से element निकाल के देता है और यह हमने अपना stack के हसाब से बनाए है इसमें addition का है बस कर तो यह भी pop ही रहे बट इसके अंदर under flow की condition और top के साथ खेलने का हमने डाल रखा है next हमारा आता है peak function यानि जिसके अंदर हम टॉप को सिफ देखके हैंगे stack के अंदर से तो इसके में अपना stack डाल देता हूँ अब मेरो क्या करना है बस top वाली value निकाल के दे देनी है तो अगर हमारा stack अगर खाली पड़ा है यानि कि एगर if is empty stack जो हमारा stk है अगर यह खाली है तो उस case में बता दूँगा कि भाई underflow कुछ ही निसके अंदर तो क्या देखें और अगर ऐसा नहीं है यानि कि हमारा stack जो खाली निसके अंदर कुछ elements है तो उस case में क्या करूँगा top पर जो elements उसको निकाल दूँगा यानि कि हमारा function होता है डिस्प्ले का यानि कि अगर हमें पूरे stack को दिखाना है तो उसके लिए display function बना जेते हैं stack का नाम डालना है अब इसके अंदर basic loop कर लूप यूज़ करके हमें print करा देना है पहला तो अपनी वह condition अगर कि stack empty ही पढ़ा है यहां से हमें top मिल जाएगा उसके बाद अब इसको print कराना है stack जो हमारा होता है वो vertical order में होता है यहां पता है कि इसा ऊपर top होता है और फिर नीचे उसके elements होते है तो हम इसको उसी तरीके से print कराते है सबसे पहले मैं क्या करता हूँ so for i in range और इसको मैं चलाएता हूँ कहा से top तो हो चुका है so top से एक पहले से अब यहां को 0 तक चलाना है और यहां हमने प्रता है कि for के अंदर जो range डालते है वो inclusive नहीं होती तो last से एक पहले तक चलता है तो यहां को minus 1 डालना पड़ेगा अभी जो इसका हम output देखेंगे जो आपको clear हो जागा इसका use क्या था अब हम अपना main program रहा से लेखना start करते है जिसके अंदर में stack की implementation start करेंगे so सबसे पहले हम choices देंगे user को यहांनि माल ले था हम एक user को use करा रहे हैं तो यहां पर हम देखेंगे कि हमारा stack implementation का program है stack implementation अब उसके बाद हम उन्हें choices देंगे पहला हम देखेंगे push जो हमारा push function है तो अगर stack में push करा रहने तो फर्स option चूज़ करें और इसी को copy paste कर देते है second हम बनाएटे अपना pop का next बनाएटे यह peak display और last में हमारा exit इसके बाद हम उन्हें अपनी choice मांगेंगे कि उन्हें कौम सा option चूज़ कर लें तो एक choice को हमें ch बना लेते हैं और इसको input करा लेते हैं और इसमें लिख देते हैं enter the choice 1 to 5 अब यह जश्ट एक ही बार होगा मैं एक choice जलबाऊंगा एक बार input को और उसके बाद हमें एक बार function बुला लेंगे अगर मैं को इस चीज़ को repeatedly repeat करते जाना है तो उस case में मैं इसके लिए एक while loop लगाएता हूँ और while का एक infinite loop लगाएता हूँ की चलता ही रहे वाइल लूप होता है जब तक इसी condition true है जैसी condition false होती है true जाता है तो मैं इसी condition में यह गए true डाल दूँ तो यह तो फिर हमेशे ही चलता रहेगा तो मैं इसी condition में true डाल दिया यह भी एक infinite loop बन चुका है यहाँ पर एक चीज़ सीख लो जब भी हम एक infinite loop बनाना होता है enter the item you want to insert item आजने के बाद भी उसको push करा देंगे अपने stack के अंदर हमारा stack क्या था सबसे उपर हमने बनाए था s नाम से s के अंदर में हो क्या push करना है item तो push s item यग कि हमने push के अंदर डाल था न push के अंदर क्या के parameters हैंगे एक हमारा stack आएगा और फिर item आएगा तो stack था हमारा s item हमने item ही बना है और उसके बाद print कराएता हूँ कि हमारा item आचुका है तो यहाँ पर डाल देता हूँ percent d edit successfully तो अगर हमारा कोई user first one डालता है ch के अंदर तो हमारी first choice चूस करता है तो उस case में हम क्या करेंगे वही item उन से लेंगे उसको push करा देंगे और डाल देंगे कि जो अमारी item है percent d ये percent item को point कर रहा है percent item ये जो भी value डाली है edit successfully अब उसके बाद ये क्या होगा print होते ही हम मेरे को क्या करना है एक choice तो होगी अब दुबार से वापस उपर चाना है अब यहाँ पर क्या होगा जैसी ये print हुआ और बाकी सब्सक्राइब तो मैं इस सारी LF की condition होगी यहाँ पर LF की में पहली condition बना जाता हूँ तो यहाँ पर मैंने 1,2,3,4,5 सारी condition बना दी टू के अंदर में पॉप की बनाँगा थी के अंदर पीक की फोर के अंदर डिस्प्ले की फाइव के अंदर एक्जिट की ठीक है तो अगर यह इफ चला तो यह सारे नहीं चलेंगे अगर यह सारे नहीं चलते जैसी यह print वाली statement खतम होगी यह सारे skip करके वाप इस उपर वाइल पर चला जाएगा तो यहाँ पर जो यह print वाली चीज है इसको मैं एक तरह से hold करके रखना है पहले तो मैं इसको hold करने के लिए क्लिए क्या करता हूँ यहाँ पर एक input लगा तो लेकिन इस input की value नहीं लोगा कहीं इसमें डाल दूँगा press any key to continue यह तो होगा हमारा one का item लेंगे push करेंगे print करा देंगे item add होगे और फिर उससे press any key to continue करा लेंगे अगर वो two दो आता है उस case में को pop करना है so pop के case में pop बुला लूँगा so मैं क्या करूँगा pop में अब मैंने उपर देखा था तो मैंने S में से S को pop करा दिया अब अगर item में दो ही चीज़ी return हो सकती है पहली कहा थी underflow दूसरी कहा थी जो भी element है अगर item में underflow आ जाता है तो अगर underflow return होता है तो मैं इनको उस case में बता दूँगा कि stack खाली पड़ा है उसके लिए कुछ है नी अगर कोई हमारा 3rd option लाता है पीक वाल ऑप्शन उस case में क्या करना है पीक करना है तो पीक के अंदर भी item हमारे आएगी बस उसके अंदर क्या होगा पप नहीं होगा तो जैसा हमने पप वाले case में करा था कि हमने वहां से पप करा कि उसको item के अंदर करा लिए था वैसी peak के अंदर होगा बस हम peak के अंदर भी return करा रहे थे ना जैसे अगर हम अपना वपर peak function देखें तो अगर खाली होगा तो underflow होगा और नहीं होगा तो हमें वो item ला कर देदेगा तो same हम यहां करेंगे तो यहां पर हमें क्या करा है, आई टम को पीक करा लिया, अगर अगर अंडर फ्लो गगा तो फृंट करा देंगे अंडर फ्लो श्टैक इस एंप्टी और लॉस्ट केसे निकी टू करें गए, पर लास्ट केस्ट है, उसके निकी तो चला जाएगा, या निकी जो हमारा एक्ज अगर कोई 5 डालता है exit तो उस case में loop break हो जाए तो हमारा एक तरह से वो खतम ही हो गया और अगर इन सब के अलावा के डाल देता है यानि 1,2,3,4,5,6 के अलावा कोई और choice डाल देता है तो यहां लिख देते हैं अंदे 1,2,5 डालना था ओके यह हमारा हो गया stack implementation का code इसको भी एक बार रन कराके देखेंगे और इसके अंदर भी कुछ 1,2,5 डालना था इसके बाद भी हम इसको hold कराके रखेंगे अब इसको एक बार जुबिटर notebook के अंदर रन कराके देखते है यहाँ पर जुबिटर notebook के अंदर मैंने अपना code डाल दिया है अब इसको यहाँ पर रन कराने पर यहाँ है सबसे पहले हम करा देखते हैं स्टार्टिंग में था empty है तो push कराते है यहाँ पर इसको रन कराकर देखते हैं अब यहाँ पर मैंने 1 डाला पहले मैं डाल देता हूँ इसके अंदर 9 9 एडिट successfully press any key to continue मैंने कुछ दवा दिया तो यह आ गया अब मैं इसके अंदर यह को और item पुश करा था हूँ enter the item you want to push तो मैं इसके अंदर डाल देता हूँ 5 5 एडिट successfully press any key to continue कर दिया अब क्या करता हूँ मैं इसको display करा के देता हूँ कि 9 और 5 गई है भी गिनी फॉर्थ option में डालता हूँ यहाँ पर आ गया 5 और 9 9 पहले गया था 5 उपर से गया था last in first out या दे न 5 उपर आया है और यह देखो यह एरा न top arrow करके इसके उपर इसके अधर मैंने जल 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 देता हूँ तो फिर देखते हैं क्या होगा तो इसके अधर मैंने elements डाल दी है 9, 7, 5, 4, 3, or 10 ठीक है प्रैसे निकीटू कंटिनू करके अभ एक बार देखते है डिस्प्ले करके हमारा stack कैसा बना है 4 दो आया यहां पर आगया हमारा जिस order में डाले से उसके उल्टे में रहेंगे 10 सबसे last में आए तो उसके top पर आगया है और यहां पर यह top का arrow भी आगया है ठीक है तो जो हमने यह line लिख की थी थी ना है यहांपर डिस्प्ले के अंदर यह top इसके अंदर बागी चीज़े भी करके देख लेते हैं जैसे में कुछ पॉप करना है तो टू मैंने डाला पॉप में करना है इसके अंदर से यहां पर एक गलती हमसे उपड़ का छूट गई कि हमने जो अपने पॉप फंक्शन को चेंज करके एस पॉप बना दिया था यहां पर एटम को हमें एस पॉप करना पड़ेगा इसके अंदर हम डालते हैं जैसे 10 डाल दिया पहले इसको पॉप करा कर देखें तो 10 इस पॉप और अगर हम इसको डिस्प्ले करा कर देखें तो पहले 10 पुछ हुआ फिर हमने इसको पॉप करा है अब स्टैक हो गया तो यह था हमारा पूरा कोड कैसे हम स्टैक को इंप्लिमेंट करते हैं पाइफन के अंदर इससे अब समझ आ गया कि मिल देखें को डिस्टी है अब से वह भी समझ आगा एंडर और इसको फाइए है। म Cape Citrix कर स्टैक में मिल जाएगा छूँ ही कोड सा Scorp मिलता हुछ solutions वोड़ेए इंड रिए अंड आटी वेल